Stock Market Leader में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आपने चैनल को पहली बार विजिट किया है तो उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, बेल आइकॉन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। आपका एक लाइक हमें और इंस्पिरेशन दे सकता है दोस्तों वीडियो बनाने के लिए। हाँ, शेयर में क्या क्या क्वालिटी देखनी है आपको, और आप शेयर चुनोगे फिर आपको क्या चेक करना है दोस्तों, और आप इन्वेस्ट करते रहोगे मगर आपको क्या क्या चेक करते रहना है। आपको एक टाइम पीरियड के बाद आपको कंपनी के रिजल्ट चेक करने होते हैं दोस्तों, कंपनी का कैसे परफॉर्मेंस कर रही है वो भी देखना पड़ता है। कंपनी अच्छा काम कर रही है मगर शेयर गिर रहा है तो भी आपको एनालिसिस करना पड़ता है दोस्तों। तो आप बहुत सारे फैक्टर्स है दोस्तों, तो आपको कैसे शेयर चुनना है मार्केट में आज मैं बताऊंगा दोस्तों। अब मेरा थोड़ा प्रेजेंटेशन खराब है दोस्तों, आप समझ जाइए दोस्तों। और अभी फर्स्ट पॉइंट है दोस्तों, मैनेजमेंट। कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए दोस्तों, मैनेजमेंट मजबूत होना चाहिए और भरोसेमंद प्रमोटर भी होने चाहिए दोस्तों। और मैनेजमेंट अच्छा और प्रमोटर भरोसेमंद नहीं है तो भी बात नहीं बनेगी दोस्तों, और प्रमोटर भरोसेमंद है लेकिन मैनेजमेंट अच्छा नहीं है तो भी बात नहीं बनेगी। दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा होना चाहिए दोस्तों। प्रमोटर और मैनेजमेंट दोनों अच्छे होने चाहिए। प्रमोटर अच्छे होने के बाद मैनेजमेंट को वो सुधार ही देते हैं दोस्तों। मैनेजमेंट उनको पता चल ही जाता है दोस्तों, क्योंकि वो इतना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं अपना, तो उनको पता चल ही जाता है दोस्तों कैसे आदमी उनको मैनेजमेंट में रखने, कौन अपने लिए अच्छा काम कर रहा है, कौन अपने लिए बुरा काम कर रहा है। तो ये काम वो प्रमोटर खुद करते हैं दोस्तों। मैनेजमेंट अच्छा वो ढूंढ के लाते हैं दोस्तों, भरोसेमंद आदमी, तगड़े आदमी वो ढूंढ के लाते हैं। मैनेजमेंट में अच्छे आदमी चाहिए जो डिसीजन मेकिंग चाहिए दोस्तों, जो टाइम पे अच्छा डिसीजन लेके, इसी की तो पेमेंट दी जाती है दोस्तों मैनेजमेंट के लोगों को, जो अच्छा डिसीजन ले पाते हैं, एक डिसीजन मेकर है और अच्छा डिसीजन लेते हैं, उनका डिसीजन गलत नहीं जाता, गलत भी गया तो उसको फिर से कैसे करेक्ट करना है, ऐसा मैनेजमेंट चाहिए दोस्तों। तो प्रमोटर खुद ढूंढते हैं दोस्तों मैनेजमेंट को। आप एक वीडियो भी है दोस्तों, रिलायंस को जब तक बड़ा सीईओ नहीं मिला दोस्तों तब तक कंपनी की ज़बरदस्त ग्रोथ नहीं हुई दोस्तों। तो ये भी एक फैक्टर रहता है दोस्तों। आपने कंपनी तो खड़ी कर ली मगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं है, मैनेजमेंट काम नहीं कर पा रहा है उस तरह से, तो ये आगे कंपनी ग्रो नहीं हो पाएगी दोस्तों। तो प्रमोटर को मैनेजमेंट भी अच्छा बैठाना पड़ता है दोस्तों, तब जाके कंपनी ग्रो होती है। ये फर्स्ट पॉइंट है दोस्तों, आपको मैनेजमेंट देखना है और प्रमोटर देखना है अच्छा है क्या, दोनों भरोसेमंद है तो आप कंपनी में ब्लाइंडली इन्वेस्ट कर सकते हो दोस्तों। मगर बहुत सारे और भी फैक्टर रहते हैं दोस्तों, दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा है मगर और देखिए आपको अभी डिविडेंड, कंपनी डिविडेंड देती है क्या, कंपनी का प्रॉफिट कैसा है ये भी चेक करना है, कंपनी कंटिन्यूसली इनकम जनरेट कर रही है क्या, रेवेन्यू कैसा है कंपनी का, ये भी आपको चेक करना है दोस्तों। कंपनी कितना डिविडेंड देती है, कंपनी को कितना प्रॉफिट हो रहा है, कंपनी कितना रेवेन्यू जनरेट कर रही है, कंपनी के एक्सपेंसेस जाके कंपनी को कुछ बच रहा है कि नहीं, ये सब कुछ आपको चेक करना है दोस्तों। इन सब का रिकॉर्ड देखकर ही आपको शेयर चुनना है दोस्तों। ये सब रिकॉर्ड आपको चेक करना है दोस्तों, कंपनी डिविडेंड, कंपनी का रेवेन्यू, कंपनी का नेट प्रॉफिट, कंपनी के प्रमोटर, कंपनी का मैनेजमेंट, ये सब चीज़ें आपको चेक करना है, तब जाके आप हेवीली इन्वेस्ट कर सकते हो दोस्तों शेयर में। थर्ड पॉइंट देखिए दोस्तों, शेयर अच्छा भी होना चाहिए और सस्ता भी होना चाहिए। मीन्स शेयर अच्छा है दोस्तों, आपको पता है, मगर ये अभी ट्वेंटी टाइम्स फिफ्टी टाइम्स मल्टीपल में अभी मिल रहा है दोस्तों, तो बहुत महंगा हो गया दोस्तों स्टॉक। तो आपको ये भी एक चेक करना है दोस्तों, ये शेयर को शेयर को चुनना चाहिए। करेक्शन के टाइम में आप पर बढ़िया शेयर का कम दाम में मिल जाते हैं दोस्तों। जब करेक्शन होता है दोस्तों मार्केट में, तब आपको शेयर खरीदने चाहिए दोस्तों। बस आपको स्टडी करना है दोस्तों, मैनेजमेंट, कंपनी का नेट प्रॉफिट, सब कुछ चेक करना है। अगर अभी मार्केट में रैली चल रही है दोस्तों, तो अभी आप स्टडी कीजिए दोस्तों, कौन सा शेयर अच्छा है, कौन सा शेयर में अच्छा प्रॉफिट बन सकता है, कौन से शेयर आगे जाके रैली दिखा सकता है, कौन से शेयर में आगे जाके आप वेल्थ क्रिएट कर सकते हो। ऐसे शेयर ढूंढिए दोस्तों मार्केट में और आप उसमें हेवीली इन्वेस्ट कीजिए। जब करेक्शन होता है तब आप ऐसे ही जाओगे ये शेयर अच्छा है तो इसमें उठा लिया, ऐसे नहीं चलेगा दोस्तों। आपको करेक्शन में शेयर को खरीदना है दोस्तों। और आपका जितना हो सकता है दोस्तों, आप एक लाख का इन्वेस्ट कर रहे हो तो टेन परसेंट मिनिमम एक कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए। आपको लग रहा है नहीं ज़्यादा चाहिए तो ट्वेंटी परसेंट डाल दीजिए। आपका पूरा पैसा एक ही शेयर में कभी मत, कभी नहीं डालना है दोस्तों। कितना भी अच्छा शेयर रहने दो, आपको एक शेयर में अपना पूरा पोर्टफोलियो का पैसा नहीं लगाना है दोस्तों। आपको डाइवर्स पोर्टफोलियो बनाना है दोस्तों। ये भी एक बहुत अहम चीज़ है दोस्तों, आपको एक डाइवर्स पोर्टफोलियो बनाना है। ये चौथा पॉइंट आप कलेक्ट कर सकते हो दोस्तों इसमें से। और ऐसे ही शेयर आने वाले वक्त में मुनाफा कमाया जा सकता है दोस्तों। जो आप करेक्शन में खरीदोगे तो करेक्शन के बाद कंपनी बाउंस बैक करती है दोस्तों। और अच्छी कंपनी ढूंढोगे तो जरूर बाउंस बैक करेगी। आप पेनी स्टॉक, कम प्राइस वाले स्टॉक ऐसे में जाओगे तो आप वेल्थ नहीं क्रिएट कर पाओगे दोस्तों। आप अलग वेल्थ डिस्ट्रॉय कर दोगे तो आप नीचे दोस्तों। जो भी आपके पास पैसा बचा है वो आप डिस्ट्रॉय कर दोगे दोस्तों। ऐसे में आप अगर पेनी स्टॉक, कम प्राइस वाले शेयर ऐसे ढूंढते रहोगे तो आप कम शेयर प्राइस वाले ढूंढिए, मगर आप उसका फंडामेंटल, नेट प्रॉफिट, रिवेन्यू सब कुछ चेक कीजिए दोस्तों, और तब जाके आप इन्वेस्ट कीजिए। आप देखिए अभी आशीष कचोलिया वगैरह ये बहुत ही छोटी कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों। डॉली खन्ना, आशीष कचोलिया, ये स्मॉल कैप कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों। उनके चुनिंदा स्टॉक रहते हैं दोस्तों और वो हेवीली इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों, और वो पैसा बनाती भी है दोस्तों। आप देख सकते हो उनके बहुत सारे स्टॉक है दोस्तों जो उन्होंने ढूंढे भी और पैसा भी बनाया दोस्तों। तो ऐसे इन्वेस्टर को आप फॉलो भी कर सकते हो दोस्तों। फॉलो मीन्स ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है। आप उन्होंने कौन सी कंपनी चुनी है उस कंपनी के बारे में आप डिटेल में स्टडी कीजिए, उन्होंने कौन कौन से फैक्टर चुने उसमें से आप भी वैसे चुनने की कोशिश कीजिए, तब जाके आपकी शेयर चुनने की कैपेसिटी बढ़ेगी दोस्तों। तो ऐसे आप इन्वेस्टिंग के बारे में सीखिए दोस्तों। अच्छा भी होना चाहिए और सस्ता भी होना चाहिए दोस्तों। ऐसे शेयर आप ढूंढिए दोस्तों, और अगर शेयर रैली कर रहा है तो आप करेक्शन का इंतजार कीजिए दोस्तों, और ऐसे शेयर आप ढूंढ के रखिए और करेक्शन के दिन जबरदस्त दबोच लीजिए दोस्तों शेयर को। तो ऐसे ही आपको करना है दोस्तों। ऐसे करोगे तो ही आप वेल्थ क्रिएट कर पाओगे दोस्तों और अच्छा मुनाफा भी कमा सकते हो दोस्तों। ऐसा करके आपको करेक्शन पे पकड़ना है दोस्तों शेयर को। करेक्शन होते टाइम भी आपको देखना है दोस्तों, twenty percent, thirty percent, fifty percent तक भी करेक्शन होता है दोस्तों किसी किसी शेयर में। तो आपको करेक्शन का वेट करना है दोस्तों, थोड़ा सा मिनिमम ट्वेंटी परसेंट तो वेट करना है दोस्तों। अगर ट्वेंटी परसेंट गिरता है तो आप उसमें अगर पचास हज़ार इन्वेस्ट करने वाले तो बीस हज़ार इन्वेस्ट कीजिए। फिर अभी थर्टी परसेंट तक और नीचे गया और टेन परसेंट इन्वेस्ट कीजिए, और नीचे गया और टेन परसेंट ऐसे ही करना है दोस्तों। अगर आप टेन परसेंट गिर गया पूरा लगा दोगे फिर बाद में गिर गया तो आपके पास कुछ भी नहीं रहेगा दोस्तों। तो आपको टुकड़ों में इन्वेस्ट करना है दोस्तों। आपको ऐसे वन टाइम आप करेक्शन भी होगा तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट नहीं करना है दोस्तों, धीरे धीरे पैसा ऐड करना है दोस्तों। अगर थोड़ा आपको लग रहा है अभी ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं आएगा, तो इन्वेस्ट कर सकते हो दोस्तों आप। तो ऐसे आपको इन्वेस्ट करना है दोस्तों आप। हाँ, अगर आपने इन्वेस्ट किया और और करेक्शन हो गया तो अच्छी बात है, आपको और खरीदोगे। और अगर आपने खरीद लिया और ऊपर भाग रहा है तो आपको लगेगा अरे यार मैंने नहीं खरीदा है, मगर एक दो बार आपको अच्छा लगेगा दोस्तों। मगर जिस दिन और ज़्यादा गिरेगा तब आपको थोड़ा सा रिग्रेट होगा दोस्तों। तो आपको ऐसे ही इन्वेस्ट करना है दोस्तों, टुकड़ों में इन्वेस्ट करना पड़ेगा दोस्तों, थोड़ा कम ज़्यादा होगा आपको वो एक एवरेजिंग प्राइस मिल जाएगी दोस्तों। आप कैसे भी इन्वेस्ट करोगे तो आपको एक एवरेज प्राइस मिल जाएगी दोस्तों, तो आप अच्छी वेल्थ क्रिएट कर पाओगे दोस्तों। आपको ऐसे ही खरीदना है दोस्तों शेयर। तो अभी हमारे चार पॉइंट हो गए दोस्तों। और देखिए पांचवा पॉइंट देखिए दोस्तों, निवेशकों को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि किस शेयर में फंड या एफ बड़े निवेशक ने पैसा लगाया है दोस्तों। ऐसे शेयर भी आप निवेशक अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि बड़े निवेशक या फंड किसी भी मामले में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते दोस्तों। तो आप देख सकते हो दोस्तों, और एक इन्होंने ज़बरदस्त पॉइंट है दोस्तों इसमें, F I F I D I और म्यूचुअल फंड ने कहाँ पे हेवीली इन्वेस्ट किया है वो चेक कीजिए दोस्तों आप, क्योंकि वो फंड किसी भी मामले में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते दोस्तों, वो सब कुछ चेक करते दोस्तों, क्योंकि वो बहुत हेवीली इन्वेस्ट करते दोस्तों और उनका पैसा करोड़ों में रहता है दोस्तों। तो आप देखिए F I D I कैसे स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं वो ढूंढते हैं दोस्तों, कंपनी का मैनेजमेंट, कंपनी के प्रमोटर, कैसा बिजनेस है, रेवेन्यू, सब कुछ चेक करते दोस्तों। उनका अलग लेवल का एनालिसिस होता है दोस्तों, वो बहुत ज़बरदस्त एनालिसिस करते हैं, उनकी एनालिसिस की एक पूरी टीम होती है और तब जाके वो उसमें इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों। तो आपको देखना है दोस्तों, अगर आप शेयर चुन चुन रहे हो तो उसमें F I D I mutual fund है क्या, नहीं है तो क्यों नहीं है, आपको वो भी ढूंढना है दोस्तों। नहीं है तो क्यों नहीं है, क्योंकि उनकी नज़र से कोई शेयर छुपा नहीं है दोस्तों मार्केट में, हर एक को पता है ये Sharemarket में लिस्ट है तो उनको पता ही रहता है दोस्तों, तो वो क्यों नहीं है इस शेयर में, आपको वो भी जानना है दोस्तों। और तब जाके अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, ये नहीं है फिर भी इन्वेस्ट कर रहे हो तो रिस्क ही होगा दोस्तों वो। तो आप कुछ रिस्क टेकिंग शेयर भी आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो दोस्तों। ऐसा नहीं है कि एफ I D I ने खरीद लिया और शेयर भाग ही रहा है, ऐसा भी नहीं होता दोस्तों, क्यों बहुत बार वो भी गलत पड़ते हैं दोस्तों। तो ये मार्केट है दोस्तों, यहाँ पे कोई हंड्रेड परसेंट नहीं दे सकता दोस्तों, किसी को भी इन्वेस्ट करने के बाद हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिलेगा ही, इसकी कोई गारंटी नहीं रहती दोस्तों। उनका भी एक एनालिसिस रहता है और उस एनालिसिस के ऊपर वो इन्वेस्ट करते दोस्तों। और वो भी पूरा आप देखिए, कोई भी F I D I portfolio बनाते हैं तो डाइवर्स पोर्टफोलियो बनाते हैं दोस्तों। आप म्यूचुअल फंड की मेरी वीडियो देखिए, कैसा डाइवर्स पोर्टफोलियो बनाते हो, कैसे सेक्टर में एलोकेशन करते हो, वो भी मैंने बताया दोस्तों म्यूचुअल फंड की वीडियो में। तो आपको और एक पॉइंट चेक करना है दोस्तों, एफ आई डी आई है क्या अपने शेयर में, उस शेयर में इन्वेस्टेड है क्या जो आप शेयर खरीदना चाहते हो, वो भी आपको चेक करना है दोस्तों। और नेक्स्ट पॉइंट देखिए दोस्तों, शेयर को चुनना चाहिए जिन पर कर्ज कम हो, ये भी एक पॉइंट है दोस्तों। आप शेयर के ऊपर कर्जा नहीं होना चाहिए, डेट फ्री कंपनी होनी चाहिए, ये भी चेक करते दोस्तों। साथ ही में कंपनी के पास कैश है क्या, कितने रिजर्व्स पड़े कंपनी के पास, भले ही कंपनी ने किसी काम के लिए कर्ज लिया हो लेकिन वो चुकाया जा रहा है और कंपनी कैश कैश कंपनी के पास रिजर्व भी होना चाहिए, सिर्फ बुक्स में ही डेट क्रेडिट नहीं दिखना चाहिए। तो आप देख सकते हो अभी ये भी ज़बरदस्त पॉइंट है दोस्तों। अब कंपनी के पास डेट है क्या, डेट है तो उसका यूज़ कर रहे हैं क्या कंपनी अच्छी तरह से, उसका भुगतान कर रही है क्या बराबर टाइम पे, तो ये भी चेक करना है दोस्तों आपको।
डेट सबको लगता है दोस्तों, हम भी लेते हैं दोस्तों लोन घर बनाने के लिए वगैरह लोन लेते ही हम भी दोस्तों। तो मगर हम छोटे रिटेल इन्वेस्टर है दोस्तों, हम लोन चुका ही देते दोस्तों। ज़्यादा तो लोग डुबा नहीं पाते दोस्तों कि वो डुबाने वाले बहुत बड़े लोग होते हैं दोस्तों, वो इंडिया छोड़ के ही भाग जाते हैं। हम तो वैसा कर नहीं सकते दोस्तों, तो हम उतनी ताकत भी नहीं है हमारे पास कि लोन ले और भाग जाए, ऐसा भी नहीं होता दोस्तों। तो बहुत हम रिटेल इन्वेस्टर लोन चुका देते हैं दोस्तों। तो इसी वजह से बड़ी बड़ी कंपनियां छोटे लोगों को लोन बांटती है दोस्तों। बजाज फाइनेंस इतनी सक्सेसफुल क्यों है दोस्तों, उनके पीछे यही एक स्ट्रैटेजी है दोस्तों। वो छोटे लोगों को छोटा छोटा लोन बांटती है, ऐसा बिजनेस है दोस्तों उनका। वो इलेक्ट्रॉनिक वस्तु पे ये कोई भी चीज़ें हो उस पर लोन देती है दोस्तों कंपनी। ज़्यादा एक ही एक ही लोन वाले को दे दिया पचास हज़ार करोड़, ऐसा नहीं करती है दोस्तों बजाज फाइनेंस। छोटे छोटे लोन बांटती है बांटती है दोस्तों और इसी से वो कमाती है दोस्तों, अच्छी वेल्थ क्रिएट करती है बजाज फाइनेंस और इस सालों से यही कर रही है दोस्तों बजाज फाइनेंस। तो आप देख सकते हो ये फर्स्ट हम थोड़ा भटक गए दोस्तों, हम वीडियो पे आते हैं दोस्तों। अभी आपको देखना है शेयर में कंपनी के ऊपर डेट है क्या, डेट का पूरा भुगतान कर रही है क्या कंपनी, कंपनी के पास रिजर्व्स है क्या, ये सब कुछ चेक करना है दोस्तों आपको। ऐसे आपको एनालिसिस करना है दोस्तों पूरी कंपनी को। अगर मैं भी वीडियो बनाता हूँ तो आप देख सकते हो, मैं आपको रिवेन्यू बताता हूँ, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताता हूँ, कंपनी के ऊपर डेट है क्या, कंपनी की कोई शेयर होल्डिंग प्लेज है क्या, कंपनी के पास कितने रिजर्व्स है, कंपनी कितना लोन अमाउंट चुकाती है, कितना इंटरेस्ट पे करती है, ये सब कुछ मैं अपने वीडियो में बताता हूँ दोस्तों। अगर आप मेरी वीडियो ध्यान से देखते होगे तो आपको पता चल जाएगा दोस्तों। तो ये भी एक पॉइंट है दोस्तों, कंपनी डेट फ्री होनी चाहिए, कंपनी के पास थोड़े से रिजर्व्स भी होने चाहिए दोस्तों, क्योंकि कब कैसा समय आएगा पता नहीं रहता दोस्तों। अब देखिए पेंडेमिक में जिसके पास भी रिजर्व्स थे वो कंपनियां सर्वाइव कर गई दोस्तों, और रिजर्व्स नहीं थे ऐसी कंपनियां पूरी बर्बाद हो गई दोस्तों। बहुत सारे अब बिजनेसेस बंद हो गए दोस्तों, कोविड के बाद बहुत सारे बिजनेस ठप हो गए दोस्तों, और कई कई कंपनियां और तेजी से बिजनेस कर रही है दोस्तों, तो ऐसा भी हुआ है दोस्तों। तो अभी हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे दोस्तों। नेक्स्ट देखिए, प्रमोटर के शेयर गिरवी नहीं होने चाहिए। देखो मैंने आपको पहले ही बताया, मैं वीडियो में बताता हूँ दोस्तों, किसी भी प्रमोटर की शेयर प्लेज है तो क्यों प्लेज है, क्यों प्लेज कर रही है कंपनी, प्लेज किया भी है तो क्या कर रही है उस प्लेजिंग का दोस्तों। आप देख सकते हो अदानी के पूरे बहुत सारे शेयर में डेट है दोस्तों, तो अदानी बहुत ही डेट पे काम करती है दोस्तों। प्रमोटर के शेयर प्लेज नहीं होने चाहिए दोस्तों, ये भी एक फैक्टर है। प्लेज है तो क्यों प्लेज है और प्लेज का यूज कर रही है क्या कंपनी और बाद में छुड़ा पाएगी क्या कंपनी, ये भी चेक करना है आपको दोस्तों। प्लेज किया तो कंपनी खराब हो गई ऐसी भी बात नहीं रहती है दोस्तों। प्लेज किया है तो क्यों प्लेज किया है और, और ये कंपनी प्लेजिंग किया हुआ शेयर होल्डिंग छुड़ा सकती है क्या, ये भी देखना पड़ेगा दोस्तों। अगर आप अगर प्रमोटर की शेयर गिरवी है तो कई सवाल खड़े हो जाते हैं दोस्तों। के शेयर गिरवी रहते तो कई सवाल खड़े हो जाते हैं दोस्तों। आपको सभी को सभी सवालों की जवाब मिल गए तो आप इन्वेस्ट कर सकते हो, अदरवाइज आप थोड़ा सा दूर ही रहिए वैसे शेयर से। अभी नेक्स्ट पॉइंट देखिए दोस्तों, शेयर चुनते वक्त सेक्टर और इंडस्ट्री का हाल भी देख लीजिए। सेक्टर और इंडस्ट्री में सब कोई भी ऑटोमोबाइल सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हो, अभी ऑटोमोबाइल सेक्टर भागने वाला है क्या, आगे ग्रोथ है क्या ऑटोमोबाइल सेक्टर में, ये भी आपको चेक करना है दोस्तों। अभी चल रहा है दोस्तों EV, solar energy, green energy, तो अभी सब इसी में चल रहा है दोस्तों और फ्यूचर है दोस्तों ये। तो आप ऐसे शेयर ढूंढिए ईवी वाले, फ्यूचरिस्टिक बिजनेस वाले, मोनोपोली स्टॉक, और ऐसे में इन्वेस्ट कीजिए दोस्तों आप। और ग्रीन एनर्जी में आगे फ्यूचर है दोस्तों, तो जो भी ग्रीन एनर्जी के स्टॉक है आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो दोस्तों। पावर वाले स्टॉक आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। हाँ देख लीजिए, शेयर चुनते वक्त इंडस्ट्री का हाल, उस सेक्टर कैसा परफॉर्म कर रहा है, इंडस्ट्री में आने वाले सालों की ग्रोथ भी देख लीजिए। 10-15 सालों में वो सेक्टर कैसे आपको रिटर्न देगा, ये भी आप थोड़ा सा प्रिडिक्ट कीजिए दोस्तों। आपको प्रिडिक्ट करना पड़ेगा दोस्तों, फ्यूचर में ये ये सेक्टर कैसा प्रिडिक्ट करेगा, कैसे कैसे भागेगा, कैसे ग्रोथ मिलेगी, कोई फ्यूचर में स्कोप है क्या इस सेक्टर को, तो ये भी देखना है दोस्तों आपको, और फिर बाद में इन्वेस्ट करना है दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, इस बात का भी ध्यान रखना है कि उस सेक्टर पर सरकार की पॉलिसी और मूड बार बार बदलता ना हो। तो आप देख सकते हो दोस्तों, अभी आईटीसी का आप एग्जांपल लीजिए, टोबैको में बार बार बढ़ता रहता है दोस्तों, कम जो भी अभी गवर्नमेंट की पॉलिसीज है, टैक्स बढ़ाती है गवर्नमेंट, कुछ ना कुछ चलता ही रहता है दोस्तों टोबैको लीकर में। तो अभी ऐसे सेक्टर के ढूंढिए जिसमें आप गवर्नमेंट पॉलिसी हर बार हर साल चेंज ना करती हो, टैक्स बढ़ाती ना हो, तो ऐसे शेयर ढूंढिए आप। और उस ऐसे में आपको चेक करना है दोस्तों, हर एक पॉइंट आपको चेक करने है दोस्तों ये, और तब जाके आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए दोस्तों। और नेक्स्ट है दोस्तों, अभी आप देखिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट से कितना खतरा है इसको, वो भी ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों आप, आपको। साथ ही में आपको ये भी सोचना इंपोर्ट एक्सपोर्ट के से कितना खतरा है कंपनी को। साथ ही आपको ये भी सोचना होगा कि जिस कंपनी का शेयर खरीद रहे हो वो आने वाले पंद्रह सालों बाद भी चलेगा क्या। तो आपको ये सभी फैक्टर चुनने हैं दोस्तों। दस पंद्रह साल बाद ये बिजनेस डूब सकता है क्या, ऐसे आपको बहुत सारे सेक्टर के बारे में आपको एनालिसिस करना पड़ेगा दोस्तों। शेयर चुनने के पहले आपको इतना एनालिसिस करना पड़ता है दोस्तों। आप ब्लाइंडली जाते हो, हाँ ये शेयर खरीद रहा है, रोज दस परसेंट भाग रहा है, चलो इस शेयर को खरीद लो, ऐसे नहीं होता है दोस्तों। अगर आपको वेल्थ क्रिएट करनी है तो आपको खुद स्टडी करना पड़ेगा दोस्तों, मेरे कहने से नहीं दोस्तों, आपको खुद स्टडी करना पड़ेगा। जो भी आप देख सकते मार्केट में इतने बड़े बड़े इन्वेस्टर बन चुके हैं दोस्तों, वो खुद का एनालिसिस करते हैं दोस्तों। कोई इस इन्होंने बताया एक शेयर खरीद लिया, ऐसे नहीं रहता दोस्तों, वो खुद का एनालिसिस करते हैं। आपका खुद का पैसा है दोस्तों, आपको खुद को एनालिसिस करना है और खुद आपको इन्वेस्ट करना है दोस्तों। पैसा इन्वेस्टिंग से बनता है दोस्तों, ट्रेडिंग से नहीं बनता है दोस्तों। आप पाँच दिन ट्रेडिंग करोगे, दो दिन आपकी ट्रेडिंग फेल होनी ही होनी है दोस्तों। कोई भी रहने दोस्तों, हंड्रेड परसेंट उसका ट्रैक रिकॉर्ड नहीं रहता है दोस्तों। कोई भी अभी ट्रेडर, इन्वेस्टर भी दोस्तों, इन्वेस्टर भी कोई भी बड़ा इन्वेस्टर लीजिए, हर शेयर उसका भागता ही नहीं है दोस्तों। आप राकेश झुनझुनवाला लीजिए, कोई भी लीजिए दोस्तों, हर एक शेयर जो उन्होंने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया और वो शेयर Multibagger रिटर्न दिया, ऐसे नहीं होता दोस्तों। कोई शेयर थोड़ा सा नीचे भी आता है, कोई कम रिटर्न देता है, कोई उम्मीद से ज़्यादा रिटर्न दे के चला जाता है दोस्तों उसमें कम टाइम में, तो ऐसे भी होता है दोस्तों। इसी को Sharemarket बोलते हैं दोस्तों। और लास्ट पॉइंट देखिए दोस्तों, हमारा शेयर चुनते वक्त आपको खुद से ये सवाल पूछना है कि अगर आपके पास पैसा हो तो क्या आप ये बिजनेस करेंगे। ऐसे में आपको कई सवाल के जवाब आसानी से मिल जाएंगे और कोई शेयर क्यों लेना चाहिए इसके बारे में भी नॉलेज बढ़ेगी दोस्तों। साथ ही जब आप कोई शेयर खरीदते हो तो सोच ये मत सोचिए कि आप वो शेयर खरीद रहे, बल्कि ये सोचिए कि आप उस बिजनेस में पार्टनर बन रहे, तब आप वेल्थ क्रिएट पर, कर पाओगे दोस्तों। आपको थोड़ी अपनी सोच बदलनी पड़ेगी दोस्तों, आपको सोचना पड़ेगा, आपको बड़े इन्वेस्टर की तरह सोचना पड़ेगा दोस्तों। तो वो कैसे इन्वेस्ट करते हैं, वो कहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, उनको कैसे प्रिडिक्शन आता है, आपको ये भी सब नॉलेज चेक करना है दोस्तों। आप कोई इन्वेस्टिंग की बुक पढ़िए दोस्तों, बुक से थोड़ा नॉलेज कलेक्ट कीजिए। कई बड़े बड़े लोगों की आप फिलोसफी चेक कीजिए, बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर की आप उनकी जर्नी आप पढ़िए, उनकी बुक पढ़िए, उन्होंने कोई बुक लिखा है तो वो पढ़िए, किसी अच्छे ऑथर का बुक पढ़िए, ऐसे कीजिए दोस्तों। आप एक दिन में कोई बड़ा अमीर आदमी बनने वाले नहीं है दोस्तों। तो आपको थोड़ा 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 नॉलेज गेन करना है दोस्तों। मैं भी अभी नॉलेज ही ले रहा हूँ दोस्तों, मैं वीडियो बनाता हूँ, इसके पहले मुझे भी थोड़ा सा पढ़ाई करनी पड़ती है दोस्तों, तब जाके मैं वीडियो बना पाता हूँ दोस्तों। तो आपको भी शेयर खरीदना है दोस्तों, आपको तो आपका पैसा लगाना है दोस्तों, तो आपको भी करना पड़ेगा दोस्तों। मैं आपको वीडियो बताता हूँ दोस्तों, आप वीडियो भगा भगा के एक दस मिनट का वीडियो आप एक मिनट का करके देखते हो दोस्तों, उसमें उसमें आपको बस नाम देखना रहता है दोस्तों, वीडियो का वीडियो का नाम देख लिया बस सब सब आपको पता चल गया दोस्तों। मगर ऐसे नहीं रहता है दोस्तों, आपको सभी वीडियो में आपको डिटेल में चेक करना पड़ेगा दोस्तों कि कौन सी शेयर कब भाग रहा है, कैसे रैली कर रहा है, कब करेक्शन आता है, करेक्शन के बाद कैसे भागता है। आपको बहुत एनालिसिस, चार्ट पैटर्न एनालिसिस करना पड़ेगा, कंपनी के प्रमोटर, कंपनी की मार्केट कैप, कंपनी का रिजर्व्स, कंपनी के पास कितना लोन है, कंपनी लोन पे कर रही है क्या, ये सब कुछ चेक करना पड़ेगा दोस्तों, तब जाके आप बड़े इन्वेस्टर बन सकते हो दोस्तों। और ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।